नमस्कार, मेरा नाम मिली है, मैं ब्लेसिंग्स टीम भुवनेश्वर से हूँ। आज हम Sitayan के PART-2 के CHAPTER-2 Finding Soma के आखिरी खंड सुनेंगे। अनुसया सोमा से पूछी, मिथिला छोड़ना कठिन हुआ होगा? सोमा अनुसया की तरफ मुड़कर पूछी, हम मिथिला कैसे छोड़ सकते थे? मिथिला तो हमारे भीतर सन्निहित थी। माता कहती हैं, हमने कभी मिथिला नहीं छोड़ा। हम जहां जहां गए मिथिला हमारे साथ चली। किंतु जनक बाबा से शारीरिक रूप से दूर होना कष्टदायी था। मुझे मिथिला से विदाई की वो घड़ी याद है जब बाबा हम चारों सेविकाओं को अपने बाहों में भरकर कहे थे कि तुम सब भी मेरी पुत्रियां हो। किंतु जब वे माता को विदा कर रहे थे, उन दोनों के मध्य कुछ भाप बन रहा था जो आज तक मैं समझने में असमर्थ हूँ। मुझे लगता है कि वे इस बात की पुष्टि कर रहे थे कि उनका संपर्क अभी आंतरिक सतह में होगा, क्योंकि माता के अयोध्या छोड़ने से पहली रात्रि को बाबा आकर उन्हें आशीर्वाद दिए थे और रावण द्वारा बंदी बनाने से पहले भी। हम जब मिथिला छोड़े सबसे अधिक व्यथित सुनैना माँ थी, क्योंकि उनके दोनों पुत्रियां उन्हें छोड़कर जा रही थीं। उन्होंने दोनों को एक एक अलंकार दिया था जो उन्हें उनकी माता ने विवाह के समय दिया था। वनवास जाते समय एक कंघी के साथ केवल वही एक अलंकार माता साथ लेकर गई थी। वो अलंकार उनके लिए बहुमूल्य था। अब मध्याह्न हो गया था। सोमा ने कहा, कुटिया के भीतर चलते हैं। इससे हम यहाँ पर आने वाले छोटे छोटे जीव आगंतुकों से विचलित नहीं होंगे। माता की स्मृति में ये यहाँ आते हैं और जो भोजन में मैं रखती हूँ उसे खाते हैं। माता उन सबके लिए भी हैं। कुटिया के भीतर जाने के बाद सोमा ने कहानी को आगे बढ़ाते हुए कहा, हमारे अयोध्या में पहुंचने से पहले ही महारानी कौशल्या ने मिथिला से शिल्पकारों को बुलाकर माता के कक्ष को ऐसा सजाया था जैसे उन्हें मिथिला में रहने की अनुभूति हो। अपने रसोईया को मिथिला भेजकर वहां के भोजन प्रस्तुति को सिखवाया। माता को पहली बार देखने से पहले ही महारानी ने कहा कि वे माता से प्रेम करने आई हैं। थोड़ा रुककर सोमा बोली, माता बहुत सुंदर थी, पर उन्होंने कभी बाहरी सुंदरता पर ध्यान नहीं दिया। वो सदैव कहती थी कि भौतिक दुनिया एक दिन नष्ट हो जाएगा, इसलिए इसे इतना महत्व नहीं देना चाहिए। सोमा हंसते हुए बोली, मुझे देखो, ये बूढ़े शरीर को धारण करके चल रही हूँ। जिस कक्ष में सोमा माता की कहानी सुना रही थी, अनुसया ने देखा कक्ष के एक कोने में महारानी सीता की मूर्ति थी जो फूलों से सजाया गया था। सुंदर सुंदर फूल, पत्ते, छोटे छोटे कंकरों से पूजा स्थल को सजाया गया था। सोमा ने अपने आंखें बंद करके कुछ क्षण बैठने के बाद बोलना आरंभ की, पर इस बार उसका स्वर बदला हुआ था। लग रहा था कोई और उसके माध्यम से बोल रही है।
वो बोलने लगी, जब माता और श्री राम जंगल के लिए निकले, मैं इसके पीछे का कारण जानती थी। इसका कारण महाराजा दशरथ को महारानी कैकेयी के वचनों को मानना नहीं था, या मंथरा की कुमंत्रणा भी नहीं था। ये सारे तो बाहरी कारण थे, जो उनके प्रस्थान में सहायक थे। अगर ये परिस्थितियाँ नहीं होती तो कुछ और परिस्थितियाँ आ जाते। इन घटनाओं का चित्रण वर्षों पहले ब्रह्मांड के अन्य सतह में हो चुका था। वो सब बाहरी कारण केवल उन्हें अयोध्या छोड़ने के लिए था, जैसे वे उन महत्व उद्देश्यों को पूर्ण कर सकते थे जिसके लिए उनका जन्म हुआ था। अयोध्या छोड़ने से पहले माता ने एक पवित्र अग्नि को जलाकर महल में रखा था और मिथिला से आए हम चारों सेविकाओं को उसकी रखवाली करने का दायित्व देकर गई थी। वो अग्नि माता का एक अंश था। वो ये कहकर गई थी कि वो पवित्र अग्नि पूरे राज्य को सुरक्षित रखेगा। पर समय के साथ मैंने ये देखा कि वो अग्नि उससे भी अधिक था। जब भी मैं आँखें बंद करके उसके सामने बैठती थी तो मैं माता और श्री राम की जंगल यात्रा की छवि देख पाती थी और कभी कभी उनकी कोई आलोचना को भी सुन पाती थी। माता मेरे लिए एक मार्ग छोड़कर गई थी उन तक पहुँचने के लिए, उनकी पूरी यात्रा तक पहुँचने के लिए, केवल लंका को छोड़कर। इतना कहकर सोमा थोड़ा रुक गई और बोली, आज तक मैं किसी को इसके बारे में बताई नहीं हूँ। यदि कभी किसी की सहायता के लिए बोलनी, बोलना भी पड़े तो मैंने ये स्वप्न में देखा है, ऐसे कहती हूँ। जैसे उनका संपर्क कभी जनक बाबा से नहीं टूटा, ठीक वैसे ही वो ये जानती थी कि उनसे संपर्क के बिना मैं जीवित नहीं रह सकती। और उनसे इसी संपर्क के कारण मैं बहुत कुछ जानती हूँ उनके वनवास के बारे में, जैसे मैं साध्वी अनुसया के बारे में जानती हूँ। मैं एक दिन जब पवित्र अग्निशिखा के सामने बैठी थी तो मैंने उनके आलोचना का एक भाग सुना। जब श्री राम और माता ऋषि आत्रेय और ऋषि अनुसया के आश्रम में थे। मैंने आत्रेय ऋषि को ये कहते सुना कि वो चाहते हैं कि उनकी पत्नी ऋषि अनुसया संपूर्ण स्त्री जाति के लिए आदर्श बने, जिससे वे सभी आध्यात्मिकता के अभ्यास कर सकें, भविष्य में पृथ्वी के स्वरूप को सुगठित करने में सहायक बन सकें। वो ऋषि अनुसया ही थी जिन्होंने पवित्र मंदाकिनी नदी को पृथ्वी पर लाए थे, जिससे निवासियों को लगातार जलपूर्ति होने के साथ साथ नदी देवी का आशीर्वाद मिल सके।
जब श्री राम और माता सीता चित्रकूट में स्थित ऋषि अत्रेय और अनुसया के आश्रम गए थे, उन्हें विश्राम करने के लिए एक बहुत बड़ा और अद्भुत गुफा दिया गया था, जिसमें वे दोनों एकांत रह सकते थे। वहाँ आराम के सभी वस्तुएँ थे, सिवाय पानी के। गुफा में रहते समय एक दिन माता सीता को प्यास लगी। जैसे प्रभु श्री राम उनके लिए पानी लाने के लिए सोच रहे थे, उन्होंने एक जलधारा की बहने का शब्द सुना। श्री राम ने कहा, देखो सीता, कैसे प्रकृति तुम्हारी सारी इच्छाओं की पूर्ति कर रही है। देखो वो जलधारा कैसे तुम्हारी प्यास बुझाने आई है। वो धारा बढ़कर एक स्वच्छ पानी का कुंड बन गया और उस कुंड से एक देवी प्रकट होकर बोली, मैं गोदावरी नदी हूँ। प्रभु, माता, मैं आप दोनों का आशीर्वाद लेने आई हूँ। श्री राम ने कहा, आप सदैव प्रचुर और परिपूर्ण रहें। और माता ने कहा, आप आपके चारों ओर के जीवन का लालन पालन करें। गोदावरी देवी प्रणाम करके बोली, अब मैं दक्षिण की तरफ़ बढ़ बह जाऊँगी और आपसे बाद में वहीं मिलूँगी। सोमा बोलने लगी, अग्निशिखा के पास बैठकर उनकी आलोचना को सुनने के बाद मैं अनुभव कर रही थी कि माता चाहती थी कि मैं उनके वनवास जाने का गहरा कारण जान सकूँ। उन्होंने मुझे पहले भी बताया था कि पुराने समय में देवी देवताओं द्वारा दी हुई शिक्षा को साधुएँ सुरक्षित करने में सहायक, सहायता कर रहे थे, जो आने वाले समय में समाज को धार्मिक शिक्षाओं के भित्ति प्रस्तर स्थापित करने करने में सहायक होगा। और श्री राम अपने गुरु ऋषि विश्वामित्र के आश्रम में रहने के समय ही जान गए थे कि उन्हें इस भित्ति प्रस्तर को सुरक्षित करने के लिए बुलाया जाएगा। उन्होंने जब पहली बार माता की आँखों में देखा था, वे जान गए थे कि वही इस लक्ष्य को पूर्ण पूर्ण करने में सहायक बन सकती हैं और उनकी सफलता नितांत आवश्यक था। पर जैसे वो जंगलों के आश्रमों में जाने लगे, उन्हें पता चला कि राक्षस बहुत बाधा डाल रहे थे। राक्षसगण अदम्य थे और मनुष्य मांस ही उनका आहार था। वो हमेशा रात को ही आश्रमों पर आक्रमण करते थे और उन्हें नष्ट कर देते थे। श्री राम जानते थे कि अपने उद्देश्य पूर्ति के लिए उन्हें घने जंगलों में जाना पड़ेगा और माता का जंगली खाद्यों और औषधियों के बारे में ज्ञान ही उन तीन वनवासियों को उस कठिन परीक्षा में जीवित रख सकता था।
सोमा ने अपने आँखें खोलकर अनुसया और उसकी माँ को देखा और और जानना चाहती थी कि वे लोग कुछ समझ रहे हैं कि नहीं। माँ ने सिर हिलाकर स्वीकृति दी, पर अनुसया कुछ नहीं बोली, क्योंकि बचपन से जो कहानी उसने जाना था वो बहुत सरल था, जिसमें कैकेयी की ईर्ष्या तथा महाराजा दशरथ का वचन, ये सब था। इतनी जटिलता को वो समझ नहीं पा रही थी, पर सोमा वर्णन को जारी रखते हुए बोली, आर्य सभ्यता का विस्तार होना पहले से ही स्थिर था, पर इसका मार्ग को स्पष्ट कौन करता? वो केवल उन राक्षसों का सफाया करना नहीं था जो मनुष्यों को खा जाते थे, बल्कि जंगली संप्रदाय के लोगों को खेती भी सिखाना था। बढ़ती आबादी के कारण जंगली खाद्य कम होते जा रहे थे, इसीलिए जीवन रक्षा के लिए खेती आवश्यक था। माता ने उन्हें बीज और खाद्यों की विभिन्नता के बारे में ज्ञान दिया, जैसे कि वे वनस्पति जात खाद्यों को खाएँ, न कि किसी मनुष्य के मांस को। माता ने उन्हें प्रकृति के संकेतों, वायु के दिशाएँ, पक्षियों के उड़ने का समय तथा बहुत सारे विषयों पर ज्ञान दिया। जहाँ श्री राम उन्हें उनके संप्रदाय में कुछ मौलिक शासन स्थापन करना चाहते थे, वहीं माता उन्हें वसुंधरा माँ को कृतज्ञता अर्पण करने का सिखा रही थी। हर युद्ध के बाद युद्ध में सब संप्रदाय का मुखिया या पुरुषों की मृत्यु हो जाते थे तो माता स्वयं पूरे संप्रदाय के लिए भोजन बनाती थी और घायलों की चिकित्सा भी करती थी। इस तरह से कई संप्रदायों ने अपना मार्ग ही परिवर्तन कर दिया। पर वे जैसे जैसे दक्षिण की तरफ़ बढ़ रहे थे, परिस्थिति जटिल हो रहा था। युद्ध बहुत ही भयंकर हो रहा था और मैं बेचैन हो रही थी। इतना कहकर सोमा ने अपने आँख बंद करके नीरव बैठी। कुछ क्षण के बाद वो फिर से वर्णन करने लगी। विवाह के बाद श्री राम और माता के प्रेम एक नई कली की तरह था। उन दोनों में जो आकर्षण था केवल महल नहीं, पूरे अयोध्या नगरी इसका अनुभव करता था। ऐसा लग रहा था हम सबको ही अपना प्रेमी मिल गया हो। और यही कारण था कि महारानियाँ भी अनुभव किए थे कि सीता राम से अलग नहीं रह सकती और इसीलिए उन्हें श्री राम के साथ जंगल जाने की अनुमति दे दिए। जैसे जैसे वो जंग, वे जंगलों में यात्रा कर रहे थे, उनका प्रेम और अधिक गहरा हो रहा था।
बांट कर खाने का अभ्यास माता ने मिथिला से आरंभ किया था और अभी तक भी करती आ रही थी। जो भी भूखा होता था वो उसे खिलाती थी, चाहे भोजन कम हो। कभी कभी वो भूखी रह जाती थी तो इस बात का पता श्री राम को चल गया। एक दिन वो पूछे, तुम भोजन क्यों नहीं कर रहे हो? माता ने कुछ उत्तर नहीं दिया। श्री राम ने उनका भोजन लेने लेने को कहा, पर माता बोली, जब आप खाते हैं मेरा पेट भर जाता है। श्री राम बोले, और तुम्हारे मुँह से ही मेरा पालन हो जाता है। माता बोली, आपको युद्ध के लिए शक्ति की आवश्यकता होगी। तो राम बोले, मुझे शक्ति तुमसे मिलती है। अब माता निरुत्तर हो गई। लक्ष्मण ये सब देख रहे थे। उन्होंने माता को कहा, भैया तब तक भोजन नहीं करेंगे जब तक आप भोजन नहीं करेंगी। आप मेरा भोजन ले लीजिए, मुझे बिल्कुल भूख नहीं है। माता बोली कि तुम्हें भी युद्ध के लिए शक्ति की आवश्यकता होगी। अंत में श्री राम ने उनका आधा भोजन माता माता को लेने के लिए कहा और लक्ष्मण ने भी उनका आधा भोजन माता को दे दिए। और माता हंसकर बोली, जितना भोजन मुझे आप लोगों ने दिया है, संभवतः मैं खा नहीं सकती हूँ। और ऐसा प्रेम उन तीनों में था। श्री राम के शरीर में थोड़ा सा भी घाव देखकर माता को पीड़ा होती थी और श्री राम को भी ऐसे ही अनुभूति होती थी। उनके यात्रा में एक समय ऐसा आया कि माता बीमार पड़ गई। पहली बार वो श्री राम से इस बात को छुपाई थी। कोई भी सत्य श्री राम से छिपा रह सकता था। श्री राम ने माता को काम छोड़कर विश्राम करने के लिए बोले। माता ने जंगल से एक प्रकार की औषधि लाने के लिए उन्हें कहा। श्री राम माता को औषधि खिला रहे थे। दिन रात उनके पास बैठकर उनकी सेवा कर रहे थे। श्री राम को ये अनुभव हो रहा था कि उस रोग ने उन्हें भी ग्रास कर लिया है, पर वे कुछ बोल नहीं रहे थे, नहीं तो माता चिंतित हो जाती। एक अवसर में एक गाँव में श्री राम की बड़ी आवश्यकता पड़ गई, पर माता के बीमार होने के कारण वो उन्हें छोड़कर नहीं जाना चाहते थे। तो माता ने रात भर रोग से लड़ाई करके सुबह तक वो बिल्कुल ठीक हो गई थी। दोनों एक दूसरे के भावना को, भावना और चिंतन को पढ़ना सीख गए थे। माता ने एक बार मुझे कहा था कि प्रकाश का एक पतली डोर उन दोनों के बीच में है और और उसी सूत्र के द्वारा उनके विचार एक दूसरे तक पहुँचता है। वे एक अलंकार के दो किरणें थे। तो दोनों को, दोनों का विच्छेद का विचार भी नहीं था अपहरण ना होने तक।
Soma यहाँ पर रुक गई और ध्यान में चली गई। तब अनुसया को लगा, लग रहा था कि इस एक दिन में उसकी दुनिया उलट पुलट हो गई है। अयोध्या में जितना सुनी थी वो आधा सत्य ही था। गुरु आश्रम में लौटने के बाद अनुसया की माँ भी गहरी सोच में पड़ गई थी। अनुसया के पूछने पर माँ ने कहा, Soma ने, Soma से मिल पाना हमारे लिए आशीर्वाद स्वरूप है। मैंने जो सुना अयोध्या जाने के बाद उसे व्याख्या कर भी पाऊँगी। हमारा आने का कारण था तुम्हारा विवाह से डर। अब मैं सोचती हूँ, क्या वास्तव में यही कारण था यहाँ आने का? और तुम्हें कैसे अनुभव हो रही है पुत्री? अनुसया बोली, मैं उनके प्रति गहरी प्रेम की अनुभूति कर रही हूँ। जब वो जनक बाबा के बारे में बोले, मेरे भीतर कुछ गतिमान हुआ। ये कहते हुए अनुसया के आँखों में आँसू आ गए। रात्रि भोजन के समय गुरुजी ने कहा, Soma ने तुम्हारे साथ बात की या ध्यान में बैठी थी? माँ ने उत्तर दिया, बहुत बातें किए। गुरु ने हंसकर पूछा, वो मिथिला की कहानी सुनाई कि नहीं? माँ ने कहा, माँ ने हाँ कहा तो गुरुजी अनुसया को बोली एक कहानी सुनाने के लिए, जो कि आश्रमवासियों को उसके ज्ञान मिल सके। तो जनक बाबा कैसे अकाल के समय अपने गृहस्थी के खाद्य पदार्थ पूरे राज्यवासियों के साथ बांटा था और लोभ ही कमी का कारण है ये कहा था, इसी कहानी को अनुसया आश्रमवासियों को सुनाई। तो गुरुजी ने कहा, और वो बिल्कुल सत्य है, अधिक धन गरीबी का कारण है। ये प्रकृति के स्रोत के प्रवाह में बाधा सृष्टि करता है। जब एक स्थान पर ढेर लग जाती है तो अन्य स्थानों में कमी होती है। जब नदी बिना बाधा के बहती है तो सब कुछ आवश्यकता के अनुसार बढ़ता है, किंतु यदि एक जगह पर रुकावट हो तो अधिक मिट्टी एक जगह जम जाती है। फलस्वरूप पानी का बहाव प्रभावित होता है और ये रोग पैदा करता है। प्रकृति के बारे में यही सत्य है जिसे अधिक लोग नहीं जानते, पर पशु इसके बारे में जानते हैं। मैं ऐसा सोचती हूँ, मैं ऐसे सोचता हूँ, क्योंकि वे आवश्यकता से अधिक भोजन नहीं करते, वे लोभ करना भी नहीं जानते। केवल मनुष्य इस प्रकार का भयंकर स्वभाव को दर्शाते हैं। महाराजा जनक बहुत ज्ञानी थे, इसीलिए इन्हीं नियमों के आधार पर अपने राज्य का निर्माण उन्होंने किया। उन्होंने शक्ति से अधिक महत्व ज्ञान को दिया था। आने वाले समय में मिथिला राज्य दुर्बल हो जाएगा, क्योंकि भविष्य में ज्ञान मौलिक मूल्य बनकर नहीं रहेगा, वो होगी शक्ति।
देवी सीता के एक बड़ी सीख ये है कि हमें प्रकृति के नियमों को जानकर उसके हिसाब से जीना है और इसीलिए उन्होंने सब कुछ त्याग करके यहाँ आश्रम में रहे, जैसे अपने पुत्रों को भी प्रकृति के इन नियमों का ज्ञान दे सकें। सभी आश्रमवासी इसे ध्यान से सुन रहे थे। एक ने कहा तो ये उनकी इच्छा थी। गुरु हंसकर बोले हाँ देवी सीता के जीवन में जो कुछ हुआ, इसमें उनकी इच्छा थी। अनुसया गुरु के उक्ति के बारे में सोच रही थी। अयोध्या पूरे क्षेत्र का शक्ति शक्ति केंद्र था। इसका अर्थ क्या ये है कि हमने ज्ञान का सम्मान नहीं किया? गुरु से इसका उत्तर जानने से अच्छा है मैं सोमा से पूछ लूँगी, अनुसया सोचने लगी। तो मित्रों, आज का अध्याय हम यहीं समाप्त करते हैं। नमस्कार।